hello friends, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ दोस्तों आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों देखिए, आज मैं बहुत ही बढ़िया breakfast लेके आई हूँ, मटर पालक और सूजी का। ये हमारा breakfast हेल्दी का हेल्दी है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी है दोस्तों। इस टाइम सर्दियाँ चल रही हैं, सर्दियों में सब्जी भी बहुत आ रही है, तो आप इस तरीके से healthy breakfast बनाइए, बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए, सभी को खिलाइए और देखिए मन खुश कीजिए। देखिए देखने में कितना बढ़िया लग रहा है हमारा ये breakfast, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो देखिए बनाते हैं इस breakfast को। तो बनाने से पहले अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपी देखने को मिलेगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों मैंने मटर के दाने ले लिए हैं, एक कटोरी मटर के दाने हैं। और ये है पालक। पालक मैंने अच्छे से वॉश कर ली थी। ये पालक की मैंने ऊपर से डंडी भी हटा दी है और इनको मैं काट लूँगी। और ये है एक कटोरी सूजी, बारीक वाली सूजी है। और ये है हमारे प्याज, हरी प्याज है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन सामान को पहले तो हम रख देंगे साइड में दोस्तों। और एक लेंगे हम मिक्सर जाल, उसमें हम मटर डालेंगे। फिर इसमें मैं अदरक डाल दूंगी और एक हरी मिर्च और थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। इसमें दोस्तों हमें ना दही डालना है ना तो कुछ करना है, बहुत ही बढ़िया breakfast बनेगा। तो देखिए ये ग्राइंड कर लिया है हमने। यहाँ पे रख ली है मैंने कढ़ाई। कढ़ाई में मैं थोड़ा सा ऑयल लूँगी। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी बारीक वाली राई, इसको सरसों कहते हैं। अब इसमें थोड़ी सी मैंने हींग डाल दी है। इसको थोड़ा सा कड़कने देंगे हम राई को। अब यहाँ पे देखिए राई कड़क चुकी है। तो जो हमने ये पीसा था मटर, उसको मैं इसमें डाल दूँगी और इस तरीके से चला लेंगे। अब इसमें मैं डालूँगी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और छोटी ही चम्मच डालूँगी हल्दी पाउडर। इसको हम चला लेंगे। अब ये चल चुका है हमारा बढ़िया सा, इसको मैंने मिला लिया है।
बहुत ही बढ़िया breakfast है। इस पर अब हम सूजी डाल देंगे। अब इसको हम चलाएंगे, इसको चलाएंगे देखिए इस तरीके से। पानी डाल दिया है मैंने, इसको चलाना है अच्छी तरीके से। सूजी मैंने और ऊपर से ऐड डाल दी है इसमें। बढ़िया तरीके से मिला लिया है मैंने इसको। अच्छे से मिला लें जो हमारे इसमें बढ़िया सा बन के रेडी होगा एक बैटर। अब इसको हम कढ़ाई में से निकाल के ठंडा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने कढ़ाई में से निकाल के इसको ठंडा कर लिया है। अब इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच मैंने इसमें डाला है सौंफ, अजवाइन आधी चम्मच और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। सौंफ मैंने यहाँ पे पिसी ली है, मैंने ग्राइंड कर ली थी। अब दोस्तों ये पालक है जो मैंने काट ली है और ये ग्रीन ऑनियन है, इसको हम चला लेंगे अच्छी तरीके से, इसको हम मिला लेंगे जिससे ये हमारा जो सारा सामान है इसमें अच्छे से मिक्स है हो जाए। अब इसमें थोड़ा सा मैं पानी और ऐड करूँगी और मैं आपको बताऊंगी कि मुझे किस तरीके का बैटर चाहिए, उसी तरीके का बैटर आप भी रेडी कीजिएगा, उसी तरीके से बनाइएगा। अच्छे से यहाँ पे मिला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये मिल चुका है। अब आधे घंटे के लिए इसको मैं रेस्ट पे रख दूँगी। फिर उसके बाद तो यहाँ पे देखिए आधा घंटा हो चुका है। तो मैंने इसको यहाँ पे पानी की ज़रूरत और थोड़ी सी लगी है मुझे, तो मैंने पानी डाल के और थोड़ा सा बढ़िया सा बैटर रेडी कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से बैटर हमारा बनके रेडी हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी खाना सोडा, ये देखिए आधी चम्मच। इसको मिला लेंगे अच्छे से, बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए इसका बैटर ही कितना बढ़िया लग रहा है। अब चलिए यहाँ पे मैंने रख लिया है तवा, तवे पे हम ऑयल डालेंगे, ज़्यादा नहीं, इस तरीके से फैला लेंगे ऑयल को। अब इसमें मैं डालूँगी वाइट तिली, इस तरीके से हम डाल देंगे चारों तरफ तवे पे।
अब इस पर हम डालेंगे जो हमारा मटर और पालक का बैटर बन के रेडी किया है हमने, इस तरीके से डाल के फैला लेंगे। बहुत ही इजी तरीके से बन के रेडी होगा, बहुत ही आसानी से फैल जाएगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए हमने अच्छे से चारों तरफ फैला लिया है इसको। देखिए अब इसको हम धीमी आंच पे पकने देंगे। बहुत ही बढ़िया हमारा breakfast है, healthy breakfast है, आप भी ज़रूर बनाइएगा अपने घर पे। इसको धीमी आंच पे हम पकने देंगे। तो देखिए धीरे धीरे ये पक रहा है, आपको भी दिख रहा होगा ये। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे ऊपर जब हम इसको पलटेंगे, और हल्के हाथ से इसको हम पलटेंगे। बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही, इसलिए आराम से पलटें, आराम से बनाइए इसको। देखिए बहुत ही बढ़िया, क्या बढ़िया लुक आ रहा है इसमें हमारे में। और इसके दूसरी तरफ भी हम इस तरीके से ऑयल डाल देंगे। जब आप इसको बनाएंगे और खाएंगे तो आप कहेंगे बहुत ही बढ़िया breakfast है, इसको आप बार-बार बना के खाएंगे, बहुत ही बढ़िया है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे है धीमे आंच पे हमने दूसरी तरफ भी सेक लिया है, तो पलट के देख लेते हैं। ये देखिए वाह, बहुत ही बढ़िया हमारा दूसरी तरफ भी सिक के रेडी हो चुका है। इसको निकाल लेंगे हम एक प्लेट में। देखिए हमारा बढ़िया सा बन के रेडी हो चुका है। और दूसरा भी हम इसी तरीके से बना के रेडी कर लेंगे। देखिए यहाँ पे बना के रेडी कर लिए हैं मैंने। बहुत ही बढ़िया breakfast बन के रेडी हुआ है दोस्तों। आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे ऐसे ही कमेंट करके बताते रहें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।